नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज यहाँ पे मैं डिस्कशन करने वाला हूँ एक नहीं दो दो कंपनीज के बारे में, क्योंकि मैं हमेशा जब कोई भी डिस्कशन करता हूँ तो बहुत सारे कमेंट्स आते हैं, तो उस कमेंट के हिसाब से मैं ऑब्वियसली वीडियो बनाता हूँ। आपको भी कुछ कमेंट्स है, आपको भी कुछ स्टॉक के बारे में जानना है तो आप मुझे ज़रूर नीचे कमेंट कर सकते हैं, कोई भी वीडियो में कमेंट कर दीजिएगा, मैं उसके ऊपर वीडियो ज़रूर बनाऊँगा। तो यहाँ पे आज मैं एक नहीं दो दो कंपनीज के बारे में डिस्कस करूँगा और दोनों ही जो कंपनी है वो केमिकल इंडस्ट्रीज से बिलोंग करते हैं। अगर आप ध्यान से देखेंगे कि केमिकल इंडस्ट्रीज में बहुत अलग-अलग कैटेगरीज होते हैं, जैसे पेंट इंडस्ट्रीज भी एक केमिकल से बिलोंग करते हैं, एग्रीकल्चर वो भी केमिकल से बिलोंग करते हैं, आप देखेंगे फार्मास्यूटिकल वो भी केमिकल से बिलोंग करते हैं। साथ ही साथ आप, आप देखेंगे तो अ, देखा जाए तो अ, बहुत सारे केमिकल्स के बहुत सारे प्रोडक्ट, खाने पीने का चीज़ में भी केमिकल्स लगाए जाते हैं। तो आज मैं इसी से जुड़े हुए केम-, दो कंपनीज के बारे में डिस्कस करूँगा, एक नहीं दो दो कंपनीज के बारे में डिस्कस करूँगा। दो, दोनों ही फेमस कंपनी है और दोनों ही लीडिंग कंपनी है, टॉप फाइव रैंकिंग में इसका नाम आते हैं। तो वीडियो को पूरा देखना क्योंकि मैं बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है इस वीडियो को, क्योंकि मैं इस वीडियो में पूरा डिटेल्स डिस्कस करूँगा दोनों कंपनी के बारे में। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि आपको daily basis stock market information update इसी चैनल के माध्यम से मिलता रहेंगे। तो सबसे पहले मैं बात करूँ कंपनी दोनों के नाम के बारे में, तो कंपनी कौन सा कौन सा है तो आपको मैं यहाँ पे दिखा दूँ, एक है दीपक नाइट्राइट और दूसरा है टाटा केमिकल। तो दोनों कंपनी के बारे में आज डिस्कशन करूँगा, क्योंकि दोनों कंपनी का अगर कंपैरिजन करूँ तो अब देखा जाए तो दीपक नाइट्राइट टॉप फाइव कंपनीज के ऊपर नाम दाखिल कर चुके हैं और उसके बाद टाटा मोटर्स के नाम है। तो आप कहेंगे सर दोनों कंपनी में क्या बहुत डिफरेंस है? बिल्कुल भी नहीं। अगर इस कंपनी के दोनों की ध्यान से देखेंगे, दोनों की market cap same to same level में है। दीपक नाइट्राइट के टोटल मार्केट कैप है twenty seven thousand, sorry, twenty eight thousand seven hundred crore और टाटा केमिकल्स के, केमिकल्स के टोटल जो मार्केट कैप है वो करीबन twenty six thousand two hundred ninety three crore के आसपास। तो दोनों कंपनी में कौन सा बेस्ट है, कौन सा मतलब कंपनी मतलब हाई वैल्यूएशन में है, कौन सा लो वैल्यूएशन में है, वो आपको डिस्कस करने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं दीपक नाइट्रेट के बारे में बात करूँगा। तो ये एक आ, मतलब एक स्ट्रॉन्ग केमिकल इंडस्ट्री से माना जाता है और दीपक नाइट्रेट का जो बिजनेस मॉडल है वो बहुत स्ट्रॉन्ग है, इसीलिए कंपनी का एक्सपीरियंस आप देख सकते हैं। नेट रेवेन्यू जो है कंपनी मार्च 2020 के हिसाब से 6,845 करोड़ के आसपास बना चुके हैं। यहाँ पे देखिए लैंडिंग जो प्रोडक्ट प्रोडक्शन है वो भी कंपनी 1972 से कंपनी स्टार्ट किया था बिजनेस और लार्जेस्ट प्रोडक्ट मतलब कंपनी यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी लार्जेस्ट प्रोड्यूसर बन चुके हैं 2018 में ऑल ओवर इंडिया में। और यहाँ पे देख सकते हैं ऑलमोस्ट आप देखेंगे थ्री ग्लोबली प्लेइंग के ऊपर कंपनी काम कर चुके हैं, मतलब ती, तीनों ग्लोबली कंट्रीज के ऊपर कंपनी काम करते हैं। सिक्स मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स है और कंपनी देखिए एक्सपोर्ट जो माल करते हैं सिक्सटी कंट्रीज के ऊपर माल एक्सपोर्ट करते हैं और सॉरी टॉप ओवर थर्टी कंट्रीज के ऊपर और सिक्स कंट्रीज के ऊपर। तो 50 इयर्स कंपनी का एक्सपीरियंस हो चुके हैं, साथ ही साथ आईपीएस प्रोडक्ट मतलब अप्रोप्रिएशन भी कंपनी को मिल चुके हैं, मतलब फार्मा एंड यहाँ पे देखिए सैनिटाइजर्स के भी अप्रोप्रिएशन कंपनी को मिल चुके हैं। तो ग्लोबल इंपैक्ट देखा जाए तो 30 कंट्रीज के ऊपर कंपनी माल बनाते हैं, माल बेचते हैं, 6 कंट्रीज के ऊपर कंपनी मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, 56 एप्लीकेशंस है कंपनी का, मतलब प्रोडक्ट है, एंड कस्टमर कितना है, 1000 प्लस इसका कस्टमर बेस है, 100 प्लस इसका प्रोडक्ट्स है। तो कंपनी की जो स्ट्रेंथ है वो आपके सामने है, इसका जो बोर्ड है, बोर्ड का जो मेंबर्स है वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये था कंपनी का डिटेल्स। अभी कंपनी का और भी डेटा दिखा दूँ तो कंपनी कौन सा कौन सा सेक्टर के ऊपर प्रोडक्ट बनाते हैं आप देखेंगे तो यहाँ पे देखिए फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज के ऊपर, एग्रीकेमिकल्स, एग्री मतलब एग्रोकेमिकल्स के ऊपर, यहाँ पे देखिए रीजन्स के ऊपर, साथ ही साथ पर्सनल केयर्स के ऊपर, पेपर्स के ऊपर, आप देखेंगे अडल्ट केमिकल्स के ऊपर, साथ ही साथ यहाँ पे जो डिटर्जेंट्स है उसके ऊपर, फ्यूल मतलब एडिटिव्स के ऊपर, साथ ही साथ आप देख सकते हैं बहुत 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 सारे हैं पेट्रोकेमिकल्स के ऊपर, एडहेसिव्स के ऊपर, यहाँ पे देख सकते हैं जो पिगमेंट्स है, डाई एंड पिगमेंट्स, उसके ऊपर भी काम करते हैं। इसका मतलब हर सेक्टर के ऊपर कंपनी माल बेचते हैं। और इसका मेन ब्रांड किसके चीज़ के साथ कंपनी का टाई अप है आप देख सकते हैं, H U L, Hindustan Unilever, Indian Oil, आप देखेंगे तो टाटा को भी इस कंपनी माल बेचते हैं, साथ ही साथ बी एस एफ, लॉरियल, साथ ही साथ रिलायंस, निरमा, इस तरीके से कंपनीज के साथ डील करते हैं। तो बहुत स्ट्रॉन्ग कंपनी माना जाता है। अब इस कंपनी का फाइनेंशियल डिटेल्स के बारे में बात करूँ तो कंपनी का फाइनेंशियल डिटेल्स कंपनी 28,000 करोड़ के आसपास है, अभी भी लार्ज कैप बन चुके हैं। तो कंपनी का return of equity, return of capital employed best level में देखने को मिला। अगर इसका पी रेशियो देखा जाए तो कंपनी 31.3% के आसपास कंपनी का पी रेशियो है। तो कंपनी का पी रेशियो इंडस्ट्रीज पी रेशियो के आसपास है, चलो ठीक ठाक है, फिर भी हाई वैल्यूएशन में है थोड़ा सा, कोई बात नहीं। इस कंपनी का सबसे जो खासियत है, कंपनी में डेप्थ नहीं है, ना के बराबर डेप्थ है। इसका इनकम के हिसाब से डेप्थ बहुत कम है। कंपनी का सेल्स ग्रोथ अच्छा खासा है, प्रॉफिट ग्रोथ नेगेटिव में है। कंपनी का मार्केट कैप टू सेल्स के हिसाब से मुझे थोड़ा सा वैल्यूएशन हाई लगा, एक रुपये कमाने के लिए कंपनी को 3.78 पैसा देना पड़ रहा है, तो वैल्यूएशन के हिसाब से थोड़ा सा मुझे ज़्यादा यहाँ पे देखने को मिला है। अभी कंपनी का प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में बात करें तो कंपनी कंटिन्यूसली प्रॉफिट को मेंटेन किया, यही सबसे बड़ा खासियत है कंपनी का। और कंपनी का कैश फ्लो के बारे में बात करें तो कंपनी के कैश फ्लो भी मेंटेन हो रहा है अच्छी तरीके से। तो कंपनी ने आपको रिटर्न किस तरीके से दिया, शानदार रिटर्न दिया, धमाका रिटर्न दिया। 10 साल में 55%, 5 साल में 58%, 3 साल में 84%, एक साल में कुछ भी रिटर्न नहीं है। तो कितना शानदार धमाका यहाँ पे रिटर्न कंपनी आपको दे चुके हैं। तो इसीलिए इन्वेस्टर भी देखिए, पहले जो इन्वेस्टर निवेश नहीं कर रहे थे आज वो इन्वेस्टर इन्वेस्ट करके रखे हैं। उसके बाद पब्लिक के पास भी हिस्सेदारी ज़्यादा है और प्रोमोटर के पास भी होल्डिंग है। अब इसका चार्ट पैटर्न आपको दिखाता हूँ तो देखिए कंपनी किस तरीके से कोविड के बाद कंपनी किस तरीके से रैली दिखाया। जब कोविड के सिचुएशन में इसका प्राइस था करीबन 330 रुपीज़ के आसपास और उसके बाद हाई किए थे कितना, करीबन करीबन 3000 के आसपास। इसका मतलब 10 टाइम्स रिटर्न आपको कंपनी यहाँ पे दे चुके हैं। तो कितना तगड़ा परफॉर्मेंस हुआ है। तो मैं एक ट्रेन लाइन आपको ड्रॉ करके दिया, इस ट्रेन के यहाँ पे सपोर्ट रेजिस्टेंस सभी यहाँ पे रेजिस्टेंस बन रहा है, तो इस, इस रेजिस्टेंस को तोड़ेगा तो एक नेक्स्ट लेवल यहाँ पे रहेगा, थर्ड लेवल इस यहाँ पे रहेगा। अगर इस सारे लेवल को तोड़ता है तो फिर से एक रैली मूवमेंट आपको देखने को मिलेगा।
तो ये था दीपक नाइट्रेट के बारे में। अभी दिखा दिखा देता हूँ आपको टाटा केमिकल्स के बारे में। तो आप सभी जानते हैं टाटा मतलब ट्रस्टेड ग्रुप, इस कंपनी का भी केमिकल का बिजनेस है। आप एक बार न्यूज आया था कि टाटा का जो आ, मतलब जो बैटरीज है, जो बैटरीज बनाने वाला है, मतलब जो जो लिथियम बैटरी बनाने वाला है, तो उसके लिए जो केमिकल्स का जरूरत होगा वो टाटा केमिकल्स भी मतलब प्रोडक्शन करेंगे। मगर टाटा केमिकल्स उस प्रोजेक्ट के ऊपर ना कर दिया, मतलब कैंसिलेशन कर दिया। तो इंडिया थर्ड लार्जेस्ट यहाँ पे देखिए सोडा ऐश, तो सोडा ऐश, सोडा ऐश क्या है, जो बैटरी बनाने के लिए काम के मतलब जो केमिकल्स लगते हैं उसको सोडा ऐश कहा जाता है। तो थर्ड लार्जेस्ट और वो भी इंडिया में नहीं, ग्लोबली मार्केट में थर्ड लार्जेस्ट कंपनी है। इससे लार्जेस्ट यहाँ पे देखिए यहाँ पे सॉल्ट वर्क्स के ऊपर काम करते हैं। तो कंपनी 4600 एम्प्लॉइज है, साथ ही साथ फोर कंट्रीज के ऊपर कंपनी बिजनेस को फैला कर रखा। थर्टीन मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स है ऑल ओवर ग्लोबली मार्केट में। तो ये कंपनी का स्ट्रेंथ जो है मैं आपके सामने डिस्कस कर रहा हूँ। देखिए कंपनी का ब्रांड जो है, देखिए जो प्रोडक्शन है वो वो ब्रांड यहाँ पे दिख रहा है। खाने पीने का चीज़ भी ऊपर, साथ ही साथ जो ग्लासेस है, मतलब जो ग्लास बनाए जाते हैं वो ग्लास बनाने का भी जो केमिकल्स लगते हैं वो ही इस कंपनी बनाते हैं। साथ ही साथ टायर्स बनाने में भी इसका इसका प्रोडक्ट लगते हैं। आप देख सकते हैं लिथियम आयन बैटरीज, तो उसके लिए भी जो केमिकल्स लगते हैं वो भी टाटा टाटा केमिकल ही बनाते हैं। साथ ही साथ जो सीमेंट्स है, जो मतलब बहुत सारे खाने पीने का चीज़ है, वो भी इसी कंपनी के प्रोडक्ट से बनते हैं। तो ये था कंपनी का स्ट्रेंथ। अभी कंपनी का फंडामेंटल्स डिटेल्स के साथ साथ फाइनेंशियल डिटेल्स दिखा दूँ तो इसका भी मार्केट कैप दीपक नाइट्रेट के आसपास है। इसका पी रेशियो बहुत रीजनेबल प्राइस में है। Return of equity, return of capital employed एक एवरेज लेवल में है। हाँ, कंपनी का कर्जा है मगर कर्जा उतना ज़्यादा नहीं है। हाँ, दीपक नाइट्रेट से भी ऑब्वियसली ज़्यादा कर्जा है क्योंकि इसका कर्जा है, डेप्ट जो है सिक्स थाउजेंड करोड़ के आसपास, एनुअल इनकम चौदह सौ करोड़ के आसपास है। कंपनी का सेल्स ग्रोथ बहुत शानदार है, उससे कई गुना ज़्यादा प्रॉफिट ग्रोथ देखने को मिला है। मार्केट कैप टू सेल्स भी दीपक नाइट्रेट से कम देखने को मिला। प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में बात करें तो कंपनी आज तक लॉसेस नहीं किया, सिर्फ बीच में एक बार लॉसेस किया था 2014 में कंपनी 800 करोड़ का लॉस किया, उसके बाद कंटिन्यूसली प्रॉफिट को मेंटेन किया। अभी कंपनी का सी ए जी आर परसेंटेज के बारे में बात करूँ तो कंपनी कंटिन्यूसली प्रॉफिट को मेंटेन कर रहा है। तो दीपक नाइट्रेट ने तो एक साल में भी रिटर्न नहीं दिया, मगर यहाँ पे भी एक साल में 21% का रिटर्न मिला। तो एवरेजली कंपनी का रिटर्न है 25% के आसपास। तो सोचिए कितना तगड़ा कंपनी आपको एवरेजली 10 सालों तक रिटर्न दे चुके हैं। तो कंपनी का कैश फ्लो के बारे में बात करें तो कंटिन्यूसली कैश फ्लो को मेंटेन किया, कभी भी कंपनी कैश फ्लो को नेगेटिव में नहीं लेकर आया। इसका मतलब माल बेचने के बाद टाइम टू टाइम उसके हाथ पे पैसा भी आ रहा है। इस कंपनी के ऊपर ट्रस्ट करते हैं इंस्टीट्यूशन भी। देखिए पहले इंस्टीट्यूशन के पास उतना होल्डिंग नहीं था, आज वो holding D S F I S ने बढ़ा चुके हैं। डी एस ने थोड़ा सा माल बेचा है और पब्लिक ने कि पब्लिक के पास भी अच्छा खासा होल्डिंग देखने को मिला। तो ये था कंपनी का पूरा डिटेल्स। अभी चार्ट पैटर्न के बारे में बात करूँ तो टेक्निकली चार्ट पैटर्न के बारे में बात करूँ तो कंपनी जब से स्टार्ट हुआ तभी देखिए बहुत टाइम से देखा जाए तो कंपनी थोड़ा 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 करके मतलब अप ट्रेंड में गया था। उसके बाद कोविड की सिचुएशन में कंपनी का हालत चेंज हो गया। कोविड के सिचुएशन में कंपनी का प्राइस एडजस्टमेंट प्राइस था करीबन दो सौ रुपीज़ के आसपास, वहाँ से कंपनी कितना दूर तक गया, करीबन बारह सौ के आसपास। तो सोचिए कितना बड़ा रैली यहाँ पे देखने को मिला। तो अच्छा खासा एक जाम देखने को मिला। इस जाम से आप मतलब इंटरेस्ट मत हो जाना, कंपनी के स्ट्रेंथ के बारे में पहले जान, जांच करना, उसके बाद निवेश करना। मेरे लिए दोनों कंपनी ही बेस्ट है। दोनों कंपनी केमिकल की इंडस्ट्रीज के ऊपर होने के बाद भी दोनों का कैटेगरीज थोड़ा सा अलग है। तो मुझे मेरे हिसाब से दोनों कंपनीज के ऊपर भी फोकस रखिए, दोनों कंपनीज के ऊपर आप स्टडी करिए, उसके बाद आपको जिसमें बेस्ट लगा उसके ऊपर आप निवेश कर सकते हैं। तो ये था पूरा डिटेल्स। मेरे टोटल डिटेल्स एजुकेशन पर्पस में होता है, तो आप कोई भी बाय एंड सेल का रिकमेंडेशन मत समझ लेना। तो एक बार रिसर्च करना, उसके बाद निवेश करना। मिलते इसी तरीके से नया स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।